शपत ब्रहण कारक्रियम कब? आने वाली 21 सितंबर को आतीशी दिल्ली के मुख्य मंद्री पत की शपत लेंगी अकेले आतीशी ही नहीं उनके अलावा मंद्री पत की भी शपत दिलाई जाएगी अब चर्चा ये हो रही है कि कौन-कौन से विधायक मंद्री के रूप में शपत लेंगे कौन-कौन लेगा शपत? अटकले है कि आतीशी के मंद्री मंदल में फिलाल पांच मंद्री शामिल होतकते हैं बताय जा रहा है कि मंद्री मंदल में नहीं चेहरे को भी मंद्री बनाये जा सकता है दली समाज से आने वाले MLA मुकेश अहलावत पर दाउच चला जा सकता है बतादे की मुकेश अहलावत कुल्तानपूर माजरा से आम आदमी पार्टी के विधायक है पार्टी अगामी विधान सभा चुनाओं से पहले दलिस चेहरे को सामने ला सकती है आपका नया दलिस चेहरा राजिंद्रपाल और राजकुमार आनंद के इस्तीफे के बाद कैबिनेट में दलिस मंत्री नहीं था बोपाल राय, कैलाज गहलोट, सौरभ भर्द्वाज और इमरान हुसैन मंत्री बन सकते है आतिशी की कैबिनेट में दू पांच नाम है, इनमें से चार पहले भी मंत्री पत्पर रहे है पार्टी की मंशा है कि सभी वर्गों के लोगों को मंत्री मंडल में प्रतिनिधित्वों मिल सके बता दे की दिल्ली की मौजूदा विर्गान सभाग का कारे काल साल दोजार पचीज तक का है सादगी बड़ा रहेगा शपत सामरों बीचे 17 सितंबर को अर्विंद केजरिवाल में मुख्य मंत्री पत्ति इस्पीफा दिया था आतीशी सुस्मा स्वराज और श्रीला दिक्षित के बाद दिल्ली की तीसरी महिला सियम होगी आतीशी का सपत सामरों राजगोबन निवास में आयोजित होने की संभावना है बताया जा रहा है कि आतीशी का सपत ग्रहन समारों राजगोबन रहने की नीज है 1 1 2 1 2 2 1 झाल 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 झाल